कि सख्ति को हम यहाँ देखते हैं कि क्या इस भाध्स at abcud usa यह दुरुबे शेटर थो आते हुए हमको तापमान में कमी आती है यहां पर मैं छेए बाद हम देखते हैं अब देखेंगे पर्थिवि का एक मोडूल बनाकर कियार है कि यह भूमत रेखक चर्ण है कि मैं स्टेटमेंट में काया कि भूमत और यह आर्कटिक ब्रित्थ हैं तो यह वो पोसर कटबंध है यह वो पोसर कटबंध है दश्री गोलालत का और यह अंटार्क टिक ब्रित्थ है करक और मकर रेखा के बीच में लगभग कोई ऐसा महीना नहीं होता है करक और मकर रेखा के बीच में हमेशा रहती है साल के बार महीं में कि दूसरी बात की उपोसर कटबंध वाले छेत्र में जो तापमान है कैसा तापमान है यहां पर 28 सवाल आपके मन में उठ रहा होगा कि सुर्ण तो लंबहुत यहां चमकता है सबसे ज्यादा सूरिया तब इस शेत्र में प्राप्त हो रहा है तो तो इस शेत्र के महासागरों का अधिक होना चाहिए फिर यहां क्यों है अभी मैं इसी चीज़को एक्स्प्रेंट कर रहा तेजी से गिरावट आ रही है अब इसी बात को यह जो आसमानता मिल रही है इसी स्टेटमेंट में इसको बढ़ा देते हैं घरता जाता है किन्तु ओपोस्र कटबंध छेत्र में ओपोस्र कटबंध में भूमध रेखा की अपेच्छा तापमान अधिक होता है तापमान अधिक होता है कारण अस्वस्ट कीजिए यह हो गया में इसका कोशन यह पूरा मेंस का और बढ़िया कोशन है कि आप से पूछा जा सकता है कि कारण अस्वस्ट कीजिए कि भूमध रेखा छेत्र से धुर्वों की ओर जाने पर महासागर्य जल का तापमान सामानेता क्या होता है घटता जाता है किन्टू वो पूस्ट कटबंध छेत्र में तापमान अधिक पाया जाता है किसकी अपेच्छा भूमध रेखा की अपेच्छा तो क्या कारण है आप अस्वस्ट कीजिए यह मेंस का कोशन हो गया देखिए यह कोशन क्यूं बन रहा है क्योंकि कि सोचने वाली बात है कि जब विश्वत रेखा भूमध रेखा छेत्र में सुर्यातव साल के बारा महीने प्राप्त हो रहा है तो फिर यहां पर अधिक तापमान ना हो करके आज पास के छेत्रों में ओपोस्ल कटबंध में तापमान अधिक है जबकि यहां पर साल के कि देखिए सबसे पहले देखते हैं कि भूमध रेखा पर तापमान महासागरू में भूमध रेखा पर तापमान कम होने का कारण क्या है कि कम होने का कारण देखिए भूमध रेखा छेत्र की एक बिसे इस तरह है कि इस छेत्र में साल भर संबहनिया वर्षा होती है बढ़ी जल्वाइब जब बिढ्ञान में आपको यह बताया गया है कि संभावनियवर्ण वर्णा कैसे होती है होता क्या है कि यहां की जमिन अपद्छाकरित आसपास के छेत्रों महासागरी छेत्र ज्यादा गर्म होंगे आसपास के छेत्रों से अजब ताप्मान इनका बढ दूसरी वयव दिवर्षाइगी वन्धाए यूब यू बनेने संघंधन होगा और वर्षा हो देल संभणानर वर्षा संभणीहवरšths तो हुआ इसको 35 डिविता अपमान लेकिन दूसकारण क्या हुआ कि यहां पर बारिस हो गई और बारिस का जल कुछ ठंडा होता है और महासागरों में पहुंच करके वह महासागरिये जल का जो तापमान है उसको गिरा देती है जब इसके कारण की बाता है तो एक कारण तो इ साजल किसी ना किसी नदी के माध्यन से महासागरों में उसी अच्छफान के सब्सक्राइगा ओ जब यह में सब्चाओ जल की जड़ा तो यह हुआ कि जीए चकेंग生मिगरा कि उसरा है में नभी द्वारा है जिए मेजन नदी है आप दैहान से देखें तो जो अमेजन नदी है वह अमेजन नदी दुनिया की बहुत ही वेसिन है और उस बहुत भारी मात्रा मेजल राते हैं डलागे महासागर में मिलती है और उस फेतर के तपमान को गिर गोदा कशेगे लिफार करन करते हैं कि जब देखेंगे कि कि संबहणी की वर्षा के तर से millimeter बने और बदल में छोब मंदल में चोब मंदल में बदल बने क्या वो सूरिया तब को पूरी तरीके से आने देंगे धरातु तक नहीं को राश्ते में रोकेंगे यहां सूर्या तफी कंप्राप्त हो रहा है क्यों कि पारदर्सिता नहीं है वाय मंडल में वाय मंडल में पारदर्सिता नहीं है तो तीसरा कारण जो इसका हो जाएगा वह यहीं हो जाएगा कि भूमध रेखिए वाय मंडल में हुआ मंदल में हमेशा बादल चाहे रहते हैं हमेशा बादल चाहे रहते हैं जिस कारण सूर्या तब प्राप्त कम होता है जिस कारण सूर्या तब कम प्राप्त होता है यह तीन कारण है भूमत रेखा पर तापमान कम होने के यह तीन कारण होंगे संबानिय वर्षा जो की वर्षा का जल चुंकि ठंडा होता है इस छेत्र में जब वर्षा होगा तो महासागरी शेत्र में जब वर्षा जल पहुंचेगा तो क्या होगा वहां का तापमान गिर जा से वर्साजल महासागरों में आएगा जो कि आप इच्छाग्री ठंडा होगा मीठा होगा और यहां का तापमान कम कर देगा तीसरा कारण है कि जब बारिस हो रही है रोजाना वहां पे तो वहां मंदल में बादल भी बन रहे होंगे अगर बादल बनेंगे तो फिर सूर के प बनता है कि क्या कारण है कि वह पोस्ट कटबंध छेत्रों में भूमत देरेखा कि यह पेच्छा महासागरी यह तापमान अधिक है यह पूसन में लिग दे रहा हूँ कि देखे जो गूमत देरेखा छेत्र से जीरो डिगरी अधिक होने के कारण जो हवाएं उपर उठी है गर्म हो करके वा उपर जा करके ठंडी हों आजब ठंडी होंगी तो वरसा भी करेंगे और साथ में यह हैलेंगी फैल करके नीचे की और यहां पर हाई प्रेसर बेल्ट बन जाएगा अब जब यह वह उपर से गिर रही है हमाएं तो कहां फो आघ्रेंगी आख यहां से वायुदाब यहां अधिक होता है, तो आप कहई सकते हैं कि पहला जो इसका कारण भरेंगा कि यहां पर तापमान अधिक क्यों है, कि सब्सक्रॉंद होने का क्या फर्क परता है, कि अगर ब्लधे यहां पर अवतलित हो रही है रसा नहीं जब तो साल के रहा है दूसरी चीज कि जब यहां वायू का अउटलन हो रहा है तो वायू मंडल एकदम पारदर्शी होगा एकदम साफ वायू मंदल लोगा तो जो सूर्यात्र अपाये गार्यात्स में यहां पर्यात्तर टिक थक्ठार्च परिया और फिर वरसा भ प्रभाव पड़ता है यहां पर नहीं होगा लेकिन उपर नहीं उठाएगा तो वर्सा नहीं होगा तो ठंधा जल नहीं आएगा यहां जो तापमान है वो बना रहे जाएगा ठीक है एक कारण हा यह सक्नान दोल सूर का लंबुड होना करें कर जब सूर का लंबुड है तो वह मंदल साफ रही है पर अदRIA मतरा प्राप हो राहें तीसरे कारण के तवर पर आप दे सकते हैं इस शेत्र में मारुस्थर पए जाते हूं इस छेत्र में मरुस्थलों की उपस्थिक है अब यह कैसी इसके तापमान को बनाए रखते हैं भही मरुस्थल है उनकी प्रविर्थ होती है कि सुर्यात थोड़ा सभी प्राप्त करेंगे तैसे वह गर्म हो जाएंगे और जब कोई गर्म हो जाता है तो अपने आसपास थोड़ा बहुत शेत्रों को तो गर्म करेंगा ही आप देखेंगे कि जितने बड़े मरुस्थल हैं वह इसी करक रेखा और मकर रेखा को पकड़ के आप चलिए तो आपको सारे बड़े मरुस्थल मिल जाएंगे जैसे सहारा मरुस्थल है अधार मरुस्थल है यह सब इस सब इसी गर्म हो जाएंगे तो इनकी जो गरम गर्मी है उसका प्रभाव महसागरों की पड़ेगा इस वोज़े से महा सागर्ये टापमान बढ़ा रहेता है तो यह तीन पॉइंट इसके कारण है कि यहां पर तापमान अधिक क कि इस पर लिखते हैं एक प्रस्ण इस पर यह बनता है कि क्या कारण है कि क्या कारण है कि आरक्रिक तथा कि अंटार्क्रिक बृत के सहारे कि बृत के छेत्र में कि महासागरिय सता का तापमान तापमान नियुन्तम या माइस वन पॉइंट सिक्ष डिगरी तक पहुत जाता है ह one कि यहाँ पर आप देखे इस हेत्र में सूर की क्रणे लंबोत न परकर के तिर्शी पर्ती है यहाँ के सूर या तभी नहीं पराद हो रहा है हो इनके ताप्मान कम होनी का में में तिरसी पढ़ती है कि जब सूर की क्रणे तिरसी पढ़ेंगे तब बहुत कम प्राप्थ होगा तो इस थेत्य के गर्म होने का सवाल ही नहीं बनता है कि हार जिस्थिति बने हुई आज दो गलोबल वार्मिंग के खाल दूब्य और जब बर्फ पिखलते हैं तो उसके जो ठंधा ठंधा जल है वह ठंधा जल क्या होता है महासागरों में मिल जाते हैं और आसपास के छेत्रों का तापमान तेजी से गिरा देते हैं तो यहां पर आप लिख लीजिए ध्रूबिये बर्फ का पिखलना कि यह दो कारण है कि धुरूबिये चेत्र के तापमान में तेजी से गिरावट आ जाती है दोनों कारण पर आप 25-25 सब्दों भी लिखेंगे तो एक छोटा मेंस का छोटा कोस्टन जो आता है सौट में लिखने के लिए पचास सब्दों में